नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अनिल कुशवाहा आज आपके लिए लेकर आए हैं। जैसे कि हमारे कई मित्र लगातार कह रहे थे कि सर TGT 2016 का जो TGT सॉरी जो TGT 2016 है उसका पेपर सर सॉल्व करा दीजिए। किसका? तो TGT 2016 का आज हम पेपर सॉल्व कराने चल रहे हैं, TGT 2016 का। और इस पर कोर्ट का आदेश था, तो इसलिए ये एग्ज़ाम 2021 में जो PGT 2021 है उसके बस कुछ दिन पहले ही ये हुआ था, मतलब हफ्ते भर का अंतर था। तो ये एक्चुअली में आ, नाम जो है TGT 2016 के नाम से था, मगर ये एग्ज़ाम जो हुआ था वो TGT मतलब 2021 में हुआ था। ये लिखा है एग्ज़ाम 2021 में है और फॉर्म 2016 के नाम से पड़ा था। तो तुरंत हुआ था, तीनों एग्जाम हुए थे, मूल पेपर है, कोई भी अंतर नहीं है और मूल पेपर आपके सामने है। कुछ इश्यूज की वजह से रोल नंबर वगैरह हाइड किए गए हैं, क्योंकि किसी की व्यक्तिगत जानकारी इधर उधर ना हो, इसका भी ध्यान में रखा जाता है। तो मूल पेपर है। तो देखते हैं आज के क्वेश्चंस कौन-कौन से क्वेश्चन बने हैं। और ये सॉल्व पेपर है, ये हमारा ऐप पर भी जाएगा। आप जो हमारे ऐप पर मित्र हैं तो old solve question paper section में देखेंगे, जो भी हम आपको पेपर सॉल्व कराएं सब वहाँ मिलेंगे। और ये यूट्यूब पर भी जाएगा, तो चूंकि कई सारे यूट्यूब के मित्र भी हैं तो उनकी भी ज़रूरतें पूरी हो जाएं तो आइडिया लग जाएगा। और हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि ओल्ड जो पेपर होते हैं, जो ओल्ड पेपर सॉल्व करना इतना महत्वपूर्ण होता है कि रिपीट क्वेश्चन बहुत होते हैं, तो इसलिए इस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। शुरू करते हैं आज का वीडियो। उससे पहले रिक्वेस्ट, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। देखिए यूट्यूब का जो चैनल है उसको आप बड़े मेहनत से वीडियो बनाया जाता है और टाइम भी बड़ा देना पड़ता है, तो इसलिए आप इसको एक बार शेयर कर देंगे अपने सारे मित्रों के साथ तो बड़ी आपकी दया होगी। शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, आज तीस क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे। पहला क्वेश्चन है, कौन सा कवक कॉपर की सूक्ष्म मात्रा भी पहचान लेता है या बायो बायो एसेस में प्रयुक्त होता है? Which the fungi can detect, defect नहीं आए, डिटेक्ट, यहां आएगा detect copper in traces and used in bioassay. Bioassay जिससे हम सूक्ष्म तत्वों का पता लगा सकते हैं, उनमें से कौन सा है जिसमें ऐसा होता है, कौन सा फंगस है। तो हम आपको बता दें, जो पेंसिलियम नोटेटम से पेंसिलिन प्राप्त की जाती है। क्या प्राप्त की जाती है? पेंसिलिन प्राप्त की जाती है। इसे आर्ट ऑफ ब्रूस के भी नाम से जानते हैं। सैक्रोमाइसिस जो सेरेविसिस है इसे ईस्ट के नाम से जानते हैं, जिसको खमीर आदि में और शराब बनाने में यूज करते हैं। एस्परजिलस नाइजर जो है इसका प्रयोग हम विभिन्न प्रकार के जैसे कि कॉपर है, मॉलिब्डेनम आदि का, मैग्नीशियम आदि को आइडेंटिफाई करने के लिए प्रयोग करते हैं। तो ये आपको अगर आंसर मिलेगा सिंह पांडे जैन की बुक में, सिंह पांडे जैन की बुक जब आप पढ़ेंगे एस्परजिलस, तो उसके जो इंट्रोडक्शन है, हैबिटाट है, वहाँ लास्ट की तीन लाइनों में ये दिया है किन किन पदार्थों को ये ये डिटेक्ट करता है, तो ऑप्शन नंबर तीन सही होगा। क्वेश्चन नंबर दो सही क्या है? एंजियोस्पर्म विकसित हुए, एंजियोस्पर्म का विकास कब हुआ? ध्यान रखिएगा, एंजियोस्पर्म का विकास कब हुआ है, विकसित हुए, the angiosperm were developed in. तो एक्चुअली में जो PGT में इन्होंने माना था तो मीजोजोइक के क्रिस्टेसियस पीरियड को माना था, मगर जब यहाँ इन्होंने माना है, इन्होंने सीनोजोइक को माना है कि सबसे ज़्यादा डेवलपमेंट, अगर सबसे ज़्यादा डेवलपमेंट की बात करेंगे तो सीनोजोइक बिल्कुल है, मीजोजोइक में इनकी उत्पत्ति हुई थी। तो ये कंफ्यूजन भरा क्वेश्चन था, ये जो क्वेश्चन था ये कंफ्यूजन भरा था कि उन्होंने डेवलपमेंट का मतलब उदय से लिया है या डेवलपमेंट का मतलब कि मतलब डेवलप हो चुके थे उनके विकास से है। तो ये फिर उन्होंने सीनोजोइक को माना है, जबकि मीजोजोइक में इनका विकास हुआ है। कल PGT का जब हम सॉल्व करा रहे थे तो हमने बताया था क्रिटेशियस में इनका डेवलपमेंट हुआ था। तो ये डेवलपमेंट शब्द यहाँ स्पष्ट नहीं है, मगर जो भाई आयोग मानेगा वही हम भी मान के चलेंगे, तो आयोग ने सीनोजोइक माना है, तो ये है सीनोजोइक। डीएनए से आरएनए अणु के अनुलेखन में सम्मिलित है। ध्यान रखिएगा, रोहो फैक्टर की बात कर रहा है। Rho factors involve transcription of DNA to RNA molecule is a. जो रोहो फैक्टर्स होता है वो इन्वॉल्व होता है ट्रांसक्रिप्शन। ट्रांसक्रिप्शन क्या होता है? तो ट्रांसक्रिप्शन डीएनए से, ध्यान रखिएगा, डीएनए से एम आरएनए बनने की प्रोसेस को हम किसके नाम से जानते हैं? तो ट्रांसक्रिप्शन के नाम से जानते हैं, ट्रांसक्रिप्शन के नाम से जानते हैं। तो यही कह रहा है यहाँ फैक्टर काम करता है रोहो, तो कहता है रोहो फैक्टर कहाँ काम करता है, तो वो किससे संबंधित है? Molecules is the DNA to RNA molecule is the protein. किससे संबंधित है? तो प्रोटीन से संबंधित है। ये ऑप्शन लगाएंगे डी। किससे संबंधित है? प्रोटीन। ध्यान रखिए, अनुलेखन सम्मिलित रो तत्व होता है तो वो प्रोटीन का बना होता है। किसका बना होता है रो तत्व? प्रोटीन का। ध्यान रखिएगा बिल्कुल, हार्मोन्स तो हो ही नहीं सकता, कोई मतलब ही नहीं है यहाँ। हार्मोन्स डीएनए आरएनए के संश्लेषण में जो हार्मोन्स डायरेक्ट ट्रांसक्रिप्शन में कोई करते नहीं है। न्यूक्लियोसाइड का कोई यहाँ मतलब है ही नहीं रो फैक्टर से। मेटेलिक का कोई अंतर है नहीं, बचा था प्रोटीन, यही सही किया गया, यही आयोग ने भी सही माना, यही सही भी है। कुछ क्वेश्चन जो होते हैं वो कॉमन सेंस के आधार पर डिपेंड करते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारा डॉक्टर नोट्स Biology का ऐप है, ध्यान रखिएगा क्या है, डॉक्टर नोट्स Biology का हमारा ऐप है, जिसको आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लें। गूगल प्ले स्टोर से आप क्या करेंगे, प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लें और उसको साइन अप कर लें। साइन अप में इनरोलमेंट आईडी पासवर्ड आ जाएगा, जहां आपको अपना तीन चीजें देनी है, ईमेल आईडी देनी है, मोबाइल नंबर देना है और अपना नाम देना है, तो इनरोलमेंट आईडी पासवर्ड आ जाएगा। नया बैच जो हमारा चल रहा है TGT PGT का 999 का है, तुरंत जुड़िएगा चूंकि ये ऑफर टाइम में चल रहा है। 4000 मेंबरशिप थी, उसको घटाकर 999 रखा गया है। आप 999 की मेंबरशिप लेंगे, मैं वादा करता हूँ आपका पूरा का पूरा सिलेबस खत्म कराएंगे। एक्चुअली मैं 899 वाला बैच जो है आ, वो भी चल रहा था, उसमें लगभग 95% सिलेबस खत्म हो चुका है और 5% सिलेबस बचा है। और ये नया बैच है, आप इससे जुड़िए। और आपने परफॉर्मेंस देखी है कि जो PGT थे, PGT में लगभग 40 लोग इंटरव्यू को गए थे, 15 लोग सिलेक्ट हुए। TGT में 70 प्लस लोग TGT 2021 में सिलेक्ट हुए। जो ये पेपर है इसमें 35 प्लस मित्र सिलेक्ट हुए थे इस पेपर जो जिसका पेपर सॉल्व करा रहे हैं। और इसके अलावा ASSISTANT PROFESSOR में कई मित्र सिलेक्ट हुए हैं। तो ये हमारा परफॉर्मेंस है। हम जो आपको क्लास लेते हैं वो सिलेक्टिव क्लास होती है, हम क्लास बहुत डिटेल नहीं लेते हैं। और ना हम पहले भी कह चुके हैं, हमसे जुड़िएगा तो विद्वान बनने के लिए ना जुड़िएगा कि हमें बहुत चीज़ें जो नहीं आती वो सिखाएंगे, नहीं। केवल यहाँ हमारा उद्देश्य इतना है कि आपका एग्जाम क्लियर हो जाए और नौकरी पा जाए, विद्वान आप बनते रहेंगे। इसीलिए आप देखेंगे डेमो क्लासेस हमारी यूट्यूब पर पड़ी हैं, वो देख लेंगे। जैसे हम पढ़ाते हैं बिल्कुल सिलेक्टेड मटेरियल पढ़ाते हैं, चार चार घंटे दस दस किताबें रख के मेहनत की जाती है और उससे सिर्फ वो मैटर निकाला जाता है जो TGT PGT के लिए इंपॉर्टेंट है। फालतू का कोई भी मैटर नहीं दिया जाता और ना बहुत डीप पढ़ाया जाता है और बहुत सिंपल और घरेलू भाषा में पढ़ाया जाता है, जिससे चीजें आप आराम से समझ सकें। चलिए अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, तो आप तुरंत जुड़िए चूंकि अच्छी तैयारी के लिए 3-4 माह की जरूरत है। और जैसा कि हमें सुनने में आ रहा है कि जून लास्ट में वैकेंसी आ जाएगी और इस वैकेंसी के बाद इतनी बड़ी वैकेंसी दोबारा नहीं आएगी। तो अगर इस बार चूके तो समझ लो फिर गए, आपका नौकरी एक ख्वाब रहेगा। देखिए, कुछ जीव तापमान जीव तापमानों के व्यापक परास चरम सहन कर सकते हैं और खूब बढ़ते हैं, ये कहलाते हैं। Some organism can be tolerate and thrive in a wide range of temperature, they are called. कुछ जीव ऐसे होते हैं जो ज्यादा टेम्परेचर पर ग्रो करते हैं, ज्यादा जो ज्यादा टेम्परेचर होता है वहां ग्रो करते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? तो उनको पृथुतापी या यू, हमारे पीछे छुपा होगा, इसको ऊपर कर लें तो यहां समझ में आएगा क्या बोलते हैं, यू राइथर्मल बोलते हैं, यू राइथर्मल के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन इसका डी सही होगा। ऐसे जीव जो ज्यादा टेम्परेचर पर ग्रो करते हैं, तो ऑप्शन इसका ये सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। लार स्नेहक की तरह कार्य करता है, बिल्कुल लार स्नेहक की तरह कार्य करता है। दूसरा, लार एमाइलेज स्टार्च को ग्लूकोज में बदल देता है, salivary amylase convert starch to glucose. लार का पीएच लगभग 3 से 4 होता है। लार एमाइलेज सक्रियता के लिए क्लोराइड आयन अनिवार्य है। Chloride ion are the essential for the, तो क्लोराइड आयन बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, तो इसका आंसर पहला और चौथा सही होगा। क्या सही होगा? पहला और चौथा। लार एमाइलेज सक्रियता के लिए क्लोराइड आयन आवश्यक है कि ये सही होगा, और दूसरा इसका जो सही होगा सलाइवा एक्ट एज लुब्रिकेंट, तो ये दोनों आयोग ने सही माने हैं, तो ऑप्शन ए आयोग ने बिल्कुल सही माना है, एक और चार। पाइला किस प्रकार के जीवन के लिए अनुकूलित होता है? Pila adapted to the load. तो पाइला को कल ही हम देखिए, कल ही आपको नौ सौ निन्यानवे वाले बैच में पाइला कल पढ़ाया था, उससे सॉरी कल तो स्टार फिश पढ़ाया, तीस आज से दो दिन तीन दिन पहले पाइला पढ़ाया था। तो हमने कहा था कि पाइला एम्फीबियंस होते हैं। क्या होते हैं? एम्फीबियंस। ये स्थल पर भी रहते हैं। कहाँ रहते हैं? कहाँ रहते हैं? ये स्थल पर भी रहते हैं और जल में भी रहते हैं। तो ये कैसे हुए? एम्फीबियंस हुए। तो इनका जीवन किसके लिए अनुकूलित होता है? यानी इनमें साइफन भी पाया जाता है, इनमें गिल भी पाए जाते हैं, तो दोनों की तरह शोषण करता है ये। निम्न which of the following statement is the incorrect about the virus. निम्नलिखित में कौन सा कथन विषाणु से संबंध में गलत है? वायरस जो होते हैं ऑब्लिगेट पैरासाइट, बिल्कुल सही है, ऑब्लिगेट पैरासाइट होते हैं। नॉन सेलुलर ऑर्गेनिज्म है replicating inside the living host, बिल्कुल सही है। वायरस आर सेप्रोफाइटिक, बस यही गलत है। वायरस, कोई भी वायरस सेप्रोफाइटिक नहीं होता है, और चूंकि उसने पूछा गलत है तो ऑप्शन सी सही होगा कि कोई भी वायरस, जितने भी वायरस पृथ्वी पर हैं, कोई भी मृतोपजीवी नहीं होता है, अर्थात सड़े गले पदार्थों पर नहीं पाया जाता, वो हरदम लिविंग में ही पाए जाते हैं। वायरस खास एक वर्ड यूज करते हैं, ऑब्लिगेट पैरासाइट होता है। लाइकेन में लैंगिक जनन का संपादन होता है। In lichen sexual reproduction is perform. देखिए लाइकेन जो होता है वो दो जीवों से मिलकर बना होता है, फंगस और एल्गी, दो जीवों से मिलकर बना होता है। फंगस जो भाग होता है, फंगस सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है। किसका करता है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है, जबकि एल्गी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में भाग नहीं लेती है। तो ऑप्शन इसका ए सही होगा, केवल फंजाई। इसका आंसर अगर आपको देखना है तो सिंह पांडे जैन की जब लाइकेन चैप्टर पढ़ेंगे तो लास्ट में लाइकेन के रिप्रोडक्शन लगा हुआ है और उस रिप्रोडक्शन में आप पढ़ेंगे तो साफ साफ लिखा है कि इसमें फंगस ही आ, कायिक जनन करता है, और उसमें एस्कोमाइसिटीज का एस्कोस्पोर वगैरह भी बना के दिखाए थैलस की काट में। तो ऑप्शन इसका ए सही होगा। क्या? केवल कवक। हमसे फिर मैं कह रहा हूं आप हमसे जुड़ेंगे, बिल्कुल मेंबरशिप छोटी सी रखी गई है चूंकि ऐप के खर्चे हैं और छोटे मोटे जो खर्चे होते हैं टेक्निकल इश्यूज के, वही आपसे लिया जा रहा है। आप जुड़ेंगे तो मैं वादा करता हूं आप हमारे साथ मेहनत करेंगे, आपकी एक सीट कोई रोक नहीं सकता, मैं दावे के साथ कहता हूं। इतने ज़्यादा चयन क्यों हुए? क्योंकि रात में साढ़े नौ बजे के बाद डेली, ये तो आप पढ़ ही रहे हैं, वीडियो तो आप देख ही रहे हैं, रात में डिस्कशन करते हैं, आपका सिलेबस रिवाइज कराते हैं, आपको प्रैक्टिस सेट संडे संडे आते हैं। इतना कोई भी कोचिंग संस्थान, भारत का कोई भी कोचिंग संस्थान ऐसा नहीं कर सकता कि आपके साथ रात में कोई व्यक्ति बैठ कर डिस्कशन भी करे और प्रैक्टिस सेट भी दे और नोट्स की पूरी लाइब्रेरी भी उपलब्ध कराए, कोई नहीं देता। एक एक चीज़ के लिए पैसे वसूले जाते हैं। और लास्ट में इम्पोर्ट, उनके पास इम्पोर्ट किए हुए टीचर होता है, मतलब वो खुद तो टीचर होते नहीं, वो एक लेके आए, एक्सपेरिमेंट किया, आपको समझ में आया, कल को सैलरी संबंधी इशू हुआ, वो टीचर छोड़ के आपको चला गया, पैसा फंस गया। वो लोग क्या करते हैं, शुरू में बड़ी अच्छी रोचक क्लासेस देते हैं, आपको लगता है अरे बहुत अच्छा है यहाँ से लेकर, और थोड़े से जहाँ दस दस पंद्रह दिन हुए पता लगा टीचर बदल दिए। अब आपका चूंकि पैसा जा चुका है, आप कुछ कर ही नहीं सकते। मैं यहाँ ऐसा कुछ नहीं है, आप एक परिवार की तरह ही, कोचिंग संस्थान बिल्कुल भी नहीं है, एक परिवार की तरह है। आपकी हर मुसीबत, हर समस्या हम सब मिल बैठकर सुलझाते हैं। तो ये हमारा अपना है, जो लोग सिलेक्ट हुए हैं आप उनसे बात भी कर सकते हैं, कोई इशूज नहीं है। हमारा टेलीग्राम ऑफिशियल चैनल है, सबके लिए ओपन है, तो आप वहां जाकर और देख सकते हैं, लड़कों की भावनाओं को समझ सकते हैं, तब आप जुड़िए। चलिए, निम्नलिखित कुल में से किसमें बाह्य दलपुंज पेपस में परिवर्तित होता है? In which the following families the calyx modified into pappus. Pappus में किसमें होता है? तो पैपस में कंपोजिटी, कंपोजिटी के जो कैलेक्स होते हैं वो कन्वर्ट हो जाते हैं, बदल जाते हैं किसमें? पैपस में। और ये हमने आपको जब फैमिली पढ़ाया है तब हमने स्पष्ट कहा था कि कंपोजिटी का खास लक्षण है। और कंपोजिटी क्या सबसे बड़ी फैमिली है, सबसे बड़ी फैमिली मानी जाती है, ये भी हमने आपको बताया था कैलेक्स। और हमने कहा था इसमें रोएनुमा हो जाते हैं और ये बीजों के डिस्पर्सल में मदद कर, मदद करते हैं कंपोजिटी फैमिली, यही बताया था ना। हाँ, और अगर इसका आंसर देखना है तो चाहे वो आप सिंह पांडे जैन की फैमिली वाली एंजियोस्पर्म बुक ले लीजिए या फिर आप पांडे एंड पांडे की फैमिली वाली बुक ले लीजिए, आप कंपोजिटी चैप्टर पढ़ेंगे तो उसमें एक लाइन ये लिखी हुई है कि किसमें क्या कन्वर्ट होता है। फिर आता है होमोलॉजी इंडिकेट्स। होमोलॉजी किसको इंडिकेट करती है? होमोलॉजी जो है वो किसको इंडिकेट करती है? तो जो होमोलॉजी होता है, क्या होता है? होमोलॉजी इंडिकेट। होमोलॉजी किसको या समझाता किसको निर्देशित करती है? तो दो तरह के हमने अंग, जब आप अभी आप इवोल्यूशन पढ़ा रहे थे तो दो तरह के अंग बताए थे हमने। आपको बताया क्या था कि इसमें क्या होता है, समान पूर्वज परंपरा देखने को मिलती है, अपसारी विकास देखने को मिलता है, तो बोथ दोनों के दोनों आएंगे, डाइवर्जेंट और कॉमन एंसेस्ट्री देखने को मिलती है, तो ये ऑप्शन दोनों आएंगे। फिर क्वेश्चन बना था नेक्स्ट, अर्धसूत्री के प्रोफेज फर्स्ट में निम्नलिखित में से क्या नहीं होता है? Which of the following does not happen in the prophase first of the meiosis. Meiosis first में प्राय डज नॉट हैपन, क्या नहीं होता है? तो क्या नहीं होता है? कंडेंसेशन ऑफ क्रोमोसोम, तो ये तो होता है। कंडेंसेशन ऑफ क्रोमोसोम कहाँ पाया जाएगा? तो लेप्टोटीन, लेप्टोटीन में ही पाया जाता है। पेयरिंग ऑफ क्रोमोसोम किस में पाया जाता है? लेप्टोटीन।
जाइगोटीन, जाइगोटीन में पाया, लेप्टोटीन, जाइगोटीन, जाइगोटीन में पाया जाता है। चीजमा फॉर्मेशन कहाँ पाया जाता है? तो चीजमा फॉर्मेशन पैकेटीन में पाया जाता है, नहीं पैकेटीन में क्रॉसिंग ओवर पाया जाता है, डाइकाइनेसिस में पाया जाता है चीजमा फॉर्मेशन। सेग्रीगेशन और सूत्र प्रोफेज, प्रोफेज फर्स्ट में निम्नलिखित में से क्या नहीं होता है? तो सेग्रीगेशन नहीं होता। क्या नहीं होता? सेग्रीगेशन। तो ऑप्शन डी सही है। क्या सही है? डी सही है। कहता है निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न करती है? Of the following which gas produce the green house effect. Green house effect में सबसे ज्यादा जो उत्पन्न करती है वो कार्बन डाइऑक्साइड है। ये कॉमन क्वेश्चन पूछा गया था, तो आप ये सब जानते हैं कि ग्रीन हाउस गैस जो सबसे प्रमुख गैस है ग्रीन हाउस के सब जिम्मेदार वो कार्बन डाइऑक्साइड है। नियोप्लाइना जोड़ने वाली कड़ी है। देखिए ये भी कल ही क्वेश्चन आपको डिस्कशन में पढ़ा रहे थे जब मोलस्का पढ़ा रहे थे, तो मोलस्का में हमने बताया था कि नियोप्लाइना जोड़ने वाली कली है, तो किसको जोड़ती है? तो नियोप्लाइना प्लाया एनिलिडा और मोलस्का को आपस में जोड़ती है। और ये मगर सदस्य मोलस्का का है नियोप्लाइना, नियोप्लाइना सदस्य मोलस्का का है, मगर इसमें एनिलिडा और मोलस्का दोनों के लक्षण पाए जाते हैं। तो ऑप्शन इसका ए सही होगा, नियोप्लाइना, एनिलिडा और मोलस्का दोनों के लक्षण देखने को मिलते हैं। निम्नलिखित में से किसको उड़ने वाली मछली कहा जाता है? तो which of the following flies fish किसे कहा जाता है? एक्सो, एक्सोसीट्स, एक्सोसीटस को उड़ने वाली मछली कहा जाता है। किसको कहा जाता है? एक्सोसीटस को उड़ने वाली मछली कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उड़ने वाली मछली कहा जाता है एक्सोसीटस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा जंतु अवनतिशील रूपांतरण दिखाता है? रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस। जब हम आपको हार्डमानिया पढ़ा रहे थे, हार्डमानिया, तो आपको हमने एक चीज बताई थी कि ये क्वेश्चन बार-बार पूछा जाएगा। और देखिए 2016 वाले 2021 में जो एग्जाम हुआ सेम क्वेश्चन रखा है। तो हमने कहा था following which animal exhibit retrogressive metamorphosis किसमें देखने को मिलती है? तो रेट्रोग्रेसिव मार्फोसिस हार्डमानिया में देखने को मिलती है। रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस होती क्या है? आप क्लास जब हमारी देखेंगे तो समझ में आएगा। रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस जो होती है वो होती क्या है, बला क्या है? तो कहता है कि इसमें जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिज्म होता है, जटिल जो जीव होते हैं वो सिंपल जीवों में बदल जाते हैं। यानी जो लार्वा इनका होता है वो जटिल होता है, जबकि हार्डमानिया सरल होता है। इस प्रकार का जो कायांतरण है उसे रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस के नाम से जानते हैं, जो कि हार्डमानिया में देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से पैरामीशियम की किस प्रजाति में जूक्लोरेला शैवाल सहजीवी के रूप में पाया जाता है? Which species paramecium has the symbiotic algae in Zoochlorella. एक पैरामीशियम की ऐसी जाति है जिसमें जूक्लोरेला पाया जाता है। क्या पाया जाता है? जूक्लोरेला पाया जाता है, क्लोरेला एल्गी पाया जाता है। वो कौन सी है? तो देखिए काउडेटम और ऑरिलिया ये दोनों ऐसी जातियां हैं जिनमें ऐसा कुछ नहीं होता है। काउडेटम में तो हमें लगता है आ, ये दो केंद्रक होते हैं और इसमें शायद ये इसमें दो माइक्रो होते हैं। मल्टी माइक्रो न्यूक्लिएट्स में कई सारे छोटे केंद्रक होते हैं। बर्सेरिया एक ऐसी जाति है इसकी, कौन सी? बर्सेरिया ऐसी जाति है जिसमें जो क्लोरेला उसके अंदर पाया जाता है प्रोटो पैरामीशियम के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। परिभाषिक शब्द ब्रायोफाइट सर्वप्रथम किसने प्रवर्तित किया था? ये जिसका भी पेपर है, ध्यान रखिएगा, ये जिसका भी पेपर है, हम आपको उसके बारे में बता दें कि आ, इनके इस, इन्होंने इंटरव्यू नहीं दिया था इसका, क्योंकि इनका सिलेक्शन जो हुआ था वो PGT 2021 में हुआ था और PGT 2000 सॉरी TGT 2021 में भी इनका सिलेक्शन हुआ था। तो TGT तो इन्होंने छोड़ा, PGT ज्वाइन कर लिया था, तब इसका रिजल्ट आया था इसका। और इसमें भी इतने अच्छे मार्क्स थे कि अगर ये इंटरव्यू देते तो टाइप टॉप टेन में इनका नंबर था, इतने अच्छे मार्क्स थे। फिर आ, इन्होंने इंटरव्यू छोड़ दिया था, चूंकि ये TGT था, ऑलरेडी PGT ज्वाइन कर चुके थे, तो इन्होंने ये छोड़ के दिया था कि अगर इंटरव्यू दिया तो एक सीट को किसी का नुकसान हो जाएगा, चूंकि ज्वाइन अब इनको कहीं करना ही नहीं था, PGT ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके थे, तो ये था। तो देखिएगा, परिभाषिक शब्द ब्रायोफाइटा सर्वप्रथम किसने परिवर्तित किया था? तो who introduce the term bryophyte for the first time. Bryophyte शब्द पहली बार ब्राउन ने दिया था। किसने दिया था? ब्राउन ने पहली बार ब्रायोफाइट शब्द दिया था। किसने दिया था? ब्राउन ने। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एम्ब्रियोफाइटा समूह के अंतर्गत आता है? इनमें से एम्ब्रियोफाइटा के अंतर्गत कौन सा आता है जिसमें एम्ब्रियो बन रहा हो? ध्यान रखिएगा, क्या बन रहा हो? एम्ब्रियो, यानी जिसमें भ्रूण बन रहा हो। तो शैवाल में भ्रूण नहीं पाया जाता है, ब्रायोफाइट में भ्रूण पाया जाता है। क्या होता है? भ्रूण पाया, कवक में नहीं पाया जाता, इसमें नहीं। तो ऑप्शन बी ही सही करेंगे। कौन सही है? ब्रायोफाइटा में भ्रूण बनते हैं, इसीलिए इसे सही करेंगे। एम्ब्रियोफाइटा की बात कर रहा है। सीट्रस कैंकर रोग किसके द्वारा होता है? तो सीट्रस कैंकर जो रोग होता है, तो नींबू आपने देखा होगा उसमें लाल कलर के चकत्ते पड़ जाते हैं, सीट्रस कैंकर बोलते हैं। ये किससे द्वारा होता है? जैंथोमोनास, जैंथोमोनास सिट्राई एक बैक्टीरिया है, सिट्राई, जिसके द्वारा होता है, और जो कि बैक्टीरिया है, तो यहाँ चूंकि डायरेक्ट पूछा है तो जैंथोमोनास सिट्राई बैक्टीरिया के द्वारा सीट्रस कैंकर रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है, उल्टा जो इन्वर्टेड कॉर्टिकल वेस्कुलर बंडल किसमें देखने को मिलते हैं? इन्वर्टेड जो वेस्कुलर बंडल देखने को मिलते हैं कॉर्टिकल, वो किसमें देखने को मिलते हैं? तो वो देखने को मिलते हैं निक्टेंथस में। निक्टेंथस के अगर आप कट, काटेंगे और इस तरह देखेंगे।
निक्टेंथस। तो इसमें इस तरह के कॉर्टिकल वेस्कुलर बंडल देखने को मिलते हैं, ये ऐसे। और केवल कॉर्टिकल वेस्कुलर बंडल बोलता तो कैजोराइना में देखने को मिलते हैं, ध्यान रखिएगा किसमें देखने को मिलते हैं, कैजोराइना में कॉर्टिकल वेस्कुलर बंडल। तो इन्हें इन्वर्टेड देखा है तो इस तरह से आपको चित्र दिखेगा निक्टेंथस का, तो ऑप्शन बी सही होगा। निक्टेंथस ड्रेसिना में शायद, सॉरी ड्रेसिना में शायद देखने को मिलता है, मैं कंफ्यूज हूँ, कैजोराइना या उसमें ड्रेसिना में एक है जिसमें कॉर्टिकल वेस्कुलर बंडल देखो, इन्वर्टेड हरदम निक्टेंथस। तो इसको थोड़ा एक बार कंफर्म कर लीजिएगा क्योंकि दिमाग में इस समय मिस हो गया है। चलिए न्यूक्लियोसोम, तो इसका ऑप्शन क्या होगा, इन्वर्टेड तो निक्टेंथस है, न्यूक्लियोसोम बना होता है, तो न्यूक्लियोसोम किसका बना होता है, तो न्यूक्लियोसोम डीएनए का बना होता है, डीएनए का ऐसे सर्किल लगा रहता है ऐसे, और इस गोले में क्या पाए जाते हैं, तो ये आठ हिस्टोन प्रोटीन के पाए जाते हैं, हिस्टोन प्रोटीन पाई जाती है, क्या पाई जाती है, हिस्टोन प्रोटीन पाई जाती है। और हिस्टोन प्रोटीन में क्या क्या पाया जाता है, एच टू ए पाया जाता है, एच टू बी पाया जाता है, एच थ्री पाया जाता है और एच फोर, ये चार प्रकार, इनकी संख्या दो दो होती है, यानी आठ ऑक्टोमर पाया जाता है। तो देख लेते हैं, डीएनए पाया जा रहा है ठीक है, हिस्टोन पाया जा रहा है बिल्कुल ठीक है, तो ऑप्शन क्या सही कर देंगे, सी। क्या सही कर देंगे, C. Nucleosome consist the histone and DNA, DNA और हिस्टोन से मिलकर बना होता है। फिर क्वेश्चन पूछता है, प्रतिस्कंदन मिश्रित मानव रक्त को यदि अपकेंद्री किया जाए तो निम्नलिखित में से कौन सा सर्वप्रथम अपकेंद्रण नली के तल पर बैठ जाएगा। In human blood mixed with an anticoagulant, जमने वाले पदार्थ के साथ डाला जाए और सेंट्रीफ्यूग, सेंट्रीफ्यूग मशीन जो होती है उसमें डालकर उसका रोटेट कराया जाए, और which the following will settle first at the bottom, तो सबसे पहले कौन बैठेगा, तो सबसे पहले इराइथ्रोसाइट बैठेगा। कौन बैठेगा, इराइथ्रोसाइट, लाल रुधिर कणिकाएं जो हैं वो नीचे सबसे पहले बैठेंगी, तो ऑप्शन ए सही करेंगे। निम्न में से फैसियोला के किस डिंबक अवस्था में कोई डिंबक उत्पन्न नहीं होता है? In the following which larval stage of the Fasciola does not produced several larva, किसमें उसके अंदर लार्वा नहीं बनता? तो हमने एक दिया था श्री रामचंद्र, ऐसे एक हमने दिया था श्री रामचंद्र, मैं भूल गया, ये ट्रिक दी थी जब हम आपको फैसियोला हिपैटिका पढ़ा रहे थे। तो इसमें से सरकेरिया जो लार्वा है इसके अंदर कोई भी लार्वा नहीं बनता है। अब मुझे याद नहीं आ रहा है जो नाम दिया था वो दिया था श्री रामचंद्र आज, हाँ दिया था मानिनी।
श्री राम चंद्र चंद्र जी मिले, ये था। माननी का मतलब था मेटा सर्केरिया, श्री से था मतलब हमें लगता है स्पोरोसिस्ट, राम से था रेडिया, चंद्र से था सर्केरिया और मिले से था मेटा सर्केरिया। ये इनका क्रम हमने बताया था, पूछा जाता है, तो सर्केरिया है ऑप्शन। वो आप जब वीडियो देखेंगे, क्लास लेंगे हमारी, तो वहां देखने को मिलेगा, नए बैच में आएंगे। निम्नलिखित में कौन सा कीट सैलाक उत्पन्न करता है? In the insect that of सैलाक, सैलाक लाख को बोलते हैं, ध्यान रखिए लाख, लाख बोलते हैं या लाख, लाख होते हैं, लाख कीट जो होता है, लाख होता है कि लाख होता है, तो उसे बोलते हैं। तो वो क्या है? एपिस इंडिका, ये मधु उत्पन्न करती है, शहद। बॉम्बेक्स मोरी, बॉम्बेक्स मोरी किसको उत्पन्न करता है? तो बॉम्बेक्स मोरी जो है वो रेशम उत्पन्न करता है। क्या उत्पन्न करता है? रेशम। तो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। लाइसिफर लक्का, यही सही है, लाइसिफर लक्का, ये लाख उत्पन्न करता है, लाख उत्पन्न करता है, ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किसे स्तनधारियों का युग कहा जाता है? तो ये स्तनधारियों का युग तो सीनोजोइक को ही कहा जाता है, सीनोजोइक को ही स्तनधारियों का युग कहा जाता है। मीजोजोइक का जो बोलते हैं वो रेप्टाइल्स का युग कहा जाता है, डायनासोर का युग कहा जाता है। तो ऑप्शन इसमें क्या सही करेंगे? सीनोजोइक। सिंपल क्वेश्चन था। मेंढक, the which type of joints are found in the pectoral and pelvic girdle frog from the following. जो फ्रॉग में पेक्टोरल और पेल्विक गर्डिल में जो पाया जा रहा था, जो पेक्टोरल और पेल्विक गर्डिल में किस प्रकार का ज्वाइंट पाया जाता है, तो बॉल सॉकेट ज्वाइंट पाया जाता है। देखिए ये पेलो, पेल्विक ये है और पेक्टोरल ये, तो यहाँ ऐसे हाथ लगा के देख लीजिए, तो यहाँ जो ज्वाइंट पाया जाता है यहाँ और ये कमर में, तो ये ऐसे पाया जाता है, ये और ये हड्डी जो होती है ये ऐसे, तभी तो ये हाथ ऐसे से आप घुमा लेते हैं, ये इस तरह का। तो कैसा है बाल, ये बाल की तरह है और ये कैसा है सॉकेट की तरह है, तो ऐसे समझ गए होंगे। निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण फैटिमा का रक्त लाल होता है? फैटिमा पोस्थुमा की बात कर रहा है, और वो किसके कारण होता है? तो वो होता है इंटरसेलुलर हीमोग्लोबिन के कारण। ध्यान रखिएगा, इंट्रासेलुलर नहीं है, क्योंकि जो हीमोग्लोबिन आ, में ये प्लाज्मा में घुला रहता है, किसमें घुला रहता है? प्लाज्मा में। तो यहाँ इंटरसेलुलर और इंट्रा में कंफ्यूजन बहुत है। तो इंट्रासेलुलर का मतलब कोशिका के अंदर पाया जा रहा है, जबकि ये प्लाज्मा में घुला रहता है, तो ये तो खत्म हुआ, यही सही माना जाएगा, इंटरसेलुलर हीमोग्लोबिन पाया जाता है। देखिए कैसा कंफ्यूज किया पेपर बनाने वाले ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कसाभिका युक्त चल कोशिकाओं का सर्वथा अभाव होता है। Motile cell with flagella are all together absent, किसमें अनुपस्थित होती हैं? तो सबसे किसमें अनुपस्थित होती हैं? साइनोफाइसी में। साइनोफाइसी में क्या आते हैं? ब्लू ग्रीन एल्गी आते हैं। क्या आते हैं? ब्लू ग्रीन एल्गी आते हैं, नील हरित शैवाल। और इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या होता है? एब्सेंट होता है, नहीं पाया जाता है, और ना कोई आ, मोटाइल स्टेज पाई जाती है। जब मोटाइल नहीं पाई जाएगी तो फ्लैजिला पाया नहीं जाएगा, तो ऑप्शन इसका ए सही होगा। क्या होगा? सही होगा। फिर आता है इक्विसीटम का तना प्रोटोजाइलम वाहिनियों में विघटन से बनने वाली गुहा, एक कैविटी फॉर्म इन द, जब आप इक्विसीटम पढ़ेंगे सिंह पांडे जैन के टेरिडोफाइट में, तो वहां आप देखेंगे the cavity form by the disintegration protoxylem tracheid in Equisetum is. Equisetum का तना में प्रोटोजाइलम वाहिनियों के विघटन से बनने वाली गुहा को क्रैनियल कैविटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्रैनियल कैविटी। और दो क्वेश्चन पूछा जाते हैं, एक क्रैनियल कैविटी पूछता है, एक वेलिकुलर कैविटी। ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, वेलिकुलर और क्रैनियल कैविटी, ये दोनों बहुत महत्वपूर्ण है। तो चूंकि प्रोटोजाइलम की वाहिकाएं विघटित होती हैं तो वो क्रैनियल कैविटी बनाती हैं। और ध्यान रखिएगा, जो TGT 2021 में क्वेश्चन पूछा था, इसी को पलटा कर उसने पूछा था कि क्रैनियल कैविटी किसके विघटन से बनती है, तो वहां ऑप्शन था प्रोटोजाइलम, वही सही था, प्रोटोजाइलम के विघटन से। यहां ऐसे पूछा था और वहां इसी को क्वेश्चन बना दिया था, इसको आंसर बना दिया। 2021 का जो TGT हुआ था, ये भी पेपर हम आपको सॉल्व कराएंगे समय रहते हुए। मलेरिया बुखार के उपचार में प्रयुक्त होने वाला क्यूनिन प्राप्त होता है। The quinine use the treatment of the malaria fever obtain from, किससे प्राप्त होता है? Bark of cinchona. Cinchona officinalis की जो छाल होती है उससे हम क्यूनिन दवा प्राप्त करते हैं जो मलेरिया के रोगी को दी जाती है। एट्रोपा जो बेलाडोना एट्रोपिन प्राप्त की जाती है। रिसिनस क्यूमनिस ये आरंडी का नाम है। राउल्फिया सर्पेंटाइना जो हाइपर हाइपर ब्लड प्रेशर में, ज़्यादा ब्लड प्रेशर में दिया जाता है, अर्धनिद्रा में दिया जाता है। राउल्फिया को क्या बोलते हैं? सर्पगंधा बोलते हैं, सर्पगंधा के नाम से जानते हैं। तो ये था ऑप्शन, चूंकि इसका ए सही है तो बात ही खत्म है। तो आज के लिए इतना ही, इसके आगे की क्लास जो है वो हम आपको नेक्स्ट देंगे। तो आप देख रहे थे जो 2016 का TGT का SOLVED PAPER था वो वो देख रहे थे। तो आज के लिए इतना ही, इसी के साथ नमस्कार।